हालो और वेलकम फ्रेंड्स पाइथन सिखने की सिरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो नेगेटिव इंडेक्सिंग के लिए नेगेटिव इंडेक्सिंग के निर्धार कैसे हो गाइलो वर्डौ ध्यांतिजी गाइले नहीं रखता है यह ध्यान रखियेगा अब यहां पर लिखा हुए है माइनस 5, माइनस 5 का मतलब क्या निकलता है माइनस 5 का मतलब निकलता है ये 1, ये 2, ये 3, ये 4, और ये 5 तो ये हो गया माइनस 5 और माइनस 2 का मतलब क्या हुआ माइनस 2 का मतलब ये last का ये दूग आयब हो जाएगा यानि ये 1, 2, 3, 4 और ये 5 था कुल मिला करके यह यहां तक 5 आ रहा था यानि RLD प्रिंटिंग में आना चाहिए एक बार इसको चला के देखते हैं क्या होता है यहां से इसको चला रहा हूँ जरध्यान दीजेगा यहां पर RLD ही प्रिंटिंग में आ रहा है यहां पर पहले रहा माइनस 5 तो माइनस 5 हमने काउंट कर लिया यहां तक आया अब माइनस 2 कर रहा है तो यानि लास्ट से यह माइनस 2 हटा दीजे यही कह रहा है ठीक है अगर मैं माइनस 1 करता हूँ या माइनस 3 कर देता हूँ देखिए माइनस 5 तो कहा तक जाएगा यह 1,2,3,4 और यह 5 यह माइनस 5 हो गया अब यहां से क्या करना है माइनस 3 करना है तो माइनस 3 इन 3 को हटा देगा यानि 5 रहा आपका यहां तक दो 3,4,5 तो केवल R और L इस बार प्रिंट करेगा तो यहां से इसको चलाईए और देखिए R और L ही प्रिंट करके देगा ठीक है अगर यहां पर प्लस 5 और माइनस 3 कर देते हैं तो ऐसे में क्या होगा तो यहां पर इसको चलाते हैं और यह 5 हो गया ठीक है अब यह 5 तो हो गया लेकिन माइनस 3 कह रहा है तो माइनस 3 का मतलब यह हो गया कि यहां पर इसको हटा देगा यह माइनस 3 का मतलब यह हटा देगा अब इतनी चीजे हटाने के बाद 5-3 किया गया है तो यहां से जाहर सी बात है कि जब भी प्रिंट करवाएंगे तो कॉमा के साथ W, O, R, L ही प्रिंट होता हूँ नजर आएगा क्योंकि –3 का मतलब इन तीनों को यह हटा देगा इसी तरह से अगर यह पॉजिटिव इंडेकसिंग होती जैसे माली यह तो ठीक है यहां पर अगर मैं –1 कर देता हूँ –1 तो जब इसको हटाएगा तो यहां से ले करके और पूरा यहां तक यह प्रिंट करेगा एक बार इसको चलाते हैं देखते क्या आता है तो यहां से चलाया हमें तो आप देख सकते हैं कि कॉमा के साथ वर्ल्ड को प्रिंट कर रहा है सिर्फ एक यह हटा रहा है यानि –1 इसी को यह कर रहा है ठीक है तो उमीद करता हूँ बात आपको समझ में आ रही होगी कि यह कैसे हुआ है ठीक है